इसे रुपा जीब बात करें अगर गौर कॉंपलेक्स की तो गौर में भी देखने हैं कोई ज्यादा खास लेवल्स बनते हुए नजर नहीं आ रहे हैं तो आपको क्या लगता है जिस आपसे गौर गम अभी 9300 के उपर कायम है तो क्या यहां से गौर गम एक फिर से 10,000 के उपर निकल पाएगा जो गवार गम और गौर सीड में जो तेजी आई है वो सिस्टेनेवल नहीं लग गई है और कासी अतरी सरों से बजार फिस रहे हैं और अभी भी बजारों में गिरावत देखने को पूंग गई है देखिए अभी जो है ट्रेजर से एक फिर से हाथ खीसते हुए नजर आया है इसके अंदर जो एक गम से खंजारी आई थी वो अब कही ने कहीं गायब हो गये तो गवार गम और गवार सीड अभी फिलाल यूमर के सलते तेजी बनी थी अभी फिलाल इतनी जादा तेजी अभी फिलाल बजारों मुझे लगता है कि ये वाला हफ्ता भी हो सकता है कि गिरावत बाला रहे और गवार के अंदर है उपरी स्थरों पर मुनाफ़ा हुसरी हावी होते हुए हम देखें कि फंडमेंटर कोई बहुत जादा भी फिलाल सपोर्टिव नहीं है जो बारिशों कि चलते सोईंग के उपर इंपेक्स आ रहा था उसका एक इंपेक्स हमने मार्केट के उपर आते हुए देखा और उस सबर के चलते ही लोगों ने रियूज बाइंग उपर की और अभी वहां से फिर से कॉफिट वोकिंग हावी होती हुए हमने देखी है तो मुझे लगते ह कि अभी तोड़ा सा शोट टम में गिरावत बढ़ सकती है और इस तरह पर एक वाफिट से खरदारी होता है कि हावी होती हुए दिखाई देखी जी